गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आज है 28 सितंबर, तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. स्टेट, नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ के साथ मैं हाजिर हूँ Rashmi सिन्हा। तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. सबसे पहले वीडियो में होता है question of the day. Recently NSW has launch by Piyush Goyal, it is. NSW क्या है? तो देखिए ये है national single window system. Piyush Goyal ने अभी हाल में ये इंट्रोड्यूस किया है क्योंकि वो है मिनिस्ट्री, मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स। उन्होंने ये लॉन्च किया है ताकि इन्वेस्टर्स को प्रमोट किया जाए। इन्वेस्टर्स जो है अब ऑनलाइन अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर सकते हैं और जो भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन होता है, क्योंकि आप लैंड अक्वायर कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो तो इन्वेस्टर्स को प्रॉब्लम होती थी, उसको आसान बनाने के लिए national single window system launch किया गया है। क्वेश्चन देखते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल में इंट्रोड्यूस किया एक नया सिस्टम जिसके अंतर्गत copies from the court to prison पहुंचाया जा सकता है। क्या नाम है इसका? तो इसका नाम है, इस नए सिस्टम का नाम है फास्टर, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है तो इम्पॉर्टेंट है। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रोड्यूस किया है फास्टर। ये क्या है? फास्टर यानी fast and secure transmission of electronic reform. Faster यानी fast and secure transmission of electronic reform, ठीक है। इस सिस्टम में क्या होता है, देखिए पहले क्या होता था कि बेल मिल जाता था किसी प्रिजनर को, फिर भी उसे जेल से नहीं छोड़ा जाता था। क्यों? बताया जाता था कि ये जो बेल मिला है इसका अभी तक डॉक्यूमेंट नहीं पहुंचा है, इसलिए अब अभी भी जेल में रहो। ऐसे सिचुएशन को सुप्रीम कोर्ट ने एनालाइज किया और फैसला लिया कि एक नया सिस्टम लाना होगा जिसका नाम होगा फास्टर। इसके अंतर्गत ई ऑथोराइज कॉपीज़ यानी ई कॉपीज़ दे दी जाएगी जेल अथॉरिटी को, ताकि जल्दी से जल्दी जो प्रिजनर है उनको जेल से रिहा कर दिया जाए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है जिसका नाम है faster, fast and secure transmission of electronic reform. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Who won the Russian Grand Prix 2021 award? तो रशियन ग्रैंड प्रिक्स जीता गया है लुइस हैमिल्टन के द्वारा। लुइस हैमिल्टन को तो खैर हम सभी जानते हैं, ये फार्मूला वन रेसिंग में नंबर वन है और हमेशा बहुत ही ज़्यादा इन्होंने अवार्ड जीता है। तो याद रखें लुइस हैमिल्टन ने रशियन ग्रैंड प्रिक्स भी जीता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आएंगे। Which city of India has been ranked top in international startup ranking 2021? कौन से सिटी इंडिया के रैंक टॉप में आए हैं इंटरनेशनल स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में? तो देखिए वो जो सिटी है जिसका नाम बार बार न्यूज़ में आ रहा है वो है मुंबई। मुंबई आया है रैंक टॉप। पूरे इंटरनेशनल स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में और इंडिया की ये सिटी है मुंबई। थोड़ा जानते हैं, ये जो पूरा रिपोर्ट है ये रिलीज़ किया गया है जेन्यूम स्टार्टअप द्वारा। जेन्यूम जो है एक जेन्यूम बिजनेस एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ये रिपोर्ट रिलीज़ की है जिसका नाम है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट। ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार मुंबई जो है वो बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और बैंगलोर का भी स्थान अच्छा बताया जा रहा है। बैंगलोर की रैंकिंग ट्वेंटी थर्ड बताई जा रही है। ठीक है, मुंबई की रैंकिंग में ये न्यूज़ में है कि वो टॉप में है, लेकिन मुंबई की एक्चुअल रैंकिंग है क्या है वो थोड़ी कंफ्यूज थी मैं। ठीक है, तो ध्यान रखिए अगर इस तरह से आएगा क्वेश्चन तो कौन टॉप है, तो मुंबई ही है टॉप। ठीक है, और अगर बैंगलोर की रैंकिंग की बात की जाए तो वो ट्वेंटी थर्ड है और दिल्ली की रैंकिंग थर्टी सिक्स्थ है। और ये जो रिपोर्ट है वो किसके द्वारा रिलीज़ किया गया है, तो जेन्यूम बिजनेस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फोर पे आएंगे, What was the amount of fraud loan. Fraud loan का क्या अमाउंट है, तो फ्रॉड लोन का अमाउंट जो है वो आरबीआई ने बताया है 1.37 ट्रिलियन। देखिए फ्रॉड लोन क्या होता है थोड़ा समझते हैं। फ्रॉड लोन होता है एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट। बैंक क्या करती है, लोन देती है किसको, बोरोवर को। जो भी ले, लोन लेने आते हैं उनको लोन दिया जाता है बैंक के द्वारा। लेकिन जब बोरोवर ये लोन लौटा नहीं पाता है, ठीक है, तो ऐसे में वो बोरोवर क्या हो जाता है, बैंकरप्ट हो जाता है, या फिर कह सकते हैं कि जो लोन नहीं लौट पाता है उसको कहते हैं एनपीए। ठीक है, एनपीए जो है इंडिया में बढ़ते जा रहा है। क्यों बढ़ते जा रहा है? क्योंकि जिस जिनको लोन दिया जाता है उन पे चेकिंग नहीं की जाती है प्रॉपरली कि वो लोन लेने लायक है या नहीं है, या फिर क्या वो लोन लेके भाग जाएंगे या नहीं, ऐसी भी प्रॉब्लम्स आती है। ठीक है, तो इसीलिए एक एक्ट पास किया गया था जिसका नाम है सरफासी एक्ट। 2002 में ये एक्ट आया था। इसके अंतर्गत बताया गया कि एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बननी चाहिए जिसका काम है जो भी बोरोवर लोन लेके भागा है उनसे लोन वापस लेना। ठीक है, क्योंकि जनरली बैंक नहीं कर पाता है ये काम, इसलिए ये स्टेप लिया गया है। एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट 2020 और 21 में 1.37 ट्रिलियन नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन गया है। फ्रॉड लोन क्या होता है, वो लोन बहुत इंपॉर्टेंट है। एनपीए क्या होता है, क्योंकि एनपीए हमेशा चेंज होता है। अगर अभी हाल में बैंक एग्जाम है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। एनपीए का मतलब होता है ऐसा लोन जो 60 डेज से ज़्यादा दिन हो गया है उसके वापस इंटरेस्ट आए हुए, तो उन सारे लोन को क्या कहते हैं, एनपीए। ठीक है, बैड लोन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं।
Term polynya is in news is related to. Term polynya क्या है और ये न्यूज़ में काफ़ी है, तो ये जो है वो है a hole in sea ice. देखिए पोलिनिया का मतलब होता है सी आइस में होल। अब सी आइस क्या होता है? जनरली आर्टिक ओशियन और अंटार्कटिक जो है साउदर्न ओशियन, इन दोनों के साइड में हम लोग देखते हैं, क्योंकि ये पोलर साइड है, south pole and north pole, वहाँ पे आइस होते हैं। ऐसे आइस में जब एक वाटर बॉडी फॉर्म हो जाता है उसको पोलिनिया कहते हैं। ठीक है, ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये द हिंदू से लिया गया है। A study has done in Baffin Bay. Baffin Bay कहाँ है? ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच में, और वहाँ पे स्टडी की गई और पाया गया, क्या पाया गया कि वहाँ पे क्या बन गया है, पोलिनिया बन गया है। पोलिनिया को बेटर समझने के लिए ये पिक बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पिक में ये बताया गया कि चारों तरफ आइस है और बीच में एक वाटर बॉडी है, इसी वाटर बॉडी को पोलिनिया कहा जाता है। ठीक है, polynya is a open water area surrounded by sea ice. Polynya क्या है, क्यों है और इसका इम्पैक्ट क्या है? पोलिनिया जो है वो ग्लोबल वार्मिंग के कारण हो रहा है। इसका इम्पैक्ट ये है कि इस एरिया में हीट ज़्यादा रिलीज़ होता है और ऐसे में आर्टिक ओशन और अंटार्कटिक जो भी रीजन है वो ख़तरे में है क्लाइमेट चेंज का। और क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा इम्पैक्ट ये होगा कि जो भी आइस है वो मेल्ट कर जाएगी और वाटर लेवल बढ़ जाने से पूरी जो लैंड एरिया है धरती पे, पूरा जो धरती है या जो कह सकते हैं जो लैंड एरिया है वो डूब सकता है पानी में। तो ये क्लाइमेट चेंज का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो द हिंदू में कवर किया गया है, पोलिनिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आएंगे। India's first Atal community innovation centre is launched at. India का पहला Atal community innovation centre establish किया गया है कहाँ? देखिए अटल कम्युनिटी सेंटर पहला है तो इम्पॉर्टेंट है और ये स्टार्ट किया गया है विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी जयपुर में। देखिए अटल इनोवेशन मिशन के अंतर्गत पहला Atal community innovation centre start किया गया है विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी जयपुर में, जिसका एम है कि इनोवेटिव आइडियाज़ को प्रमोट करना है और हमारी पूरी सोसाइटी को डेवलप करना है। ये नीति आयोग का इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है Atal innovation mission. Question number seven पे आएंगे। Highest radio station has established in Ladakh at. Highest radio station कहाँ पे है? तो आप बोलोगे लद्दाख में है। लद्दाख में फिर कहाँ पे है? तो देखिए लद्दाख में ये कारगिल में इस्टेब्लिश किया गया है हाईएस्ट रेडियो स्टेशन, और इस्टेब्लिश किया गया है किन के द्वारा? तो अनुराग ठाकुर जो कि मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के। तो ध्यान रखें अनुराग ठाकुर ने हाईएस्ट रेडियो स्टेशन स्टैब्लिश किया है कारगिल में।
क्वेश्चन नंबर एट पे आएंगे। Which ministry has started e Pahal programme? E Pahal programme start किया गया है Ministry of Law and Justice के द्वारा। Ministry of Law and Justice ने स्टार्ट किया है एक पहल प्रोग्राम, जिसके अंतर्गत मास स्केल रजिस्ट्रेशन दी जाएगी, ठीक है, टेली लॉ से। टेली लॉ मतलब ऑनलाइन लॉ सिस्टम से लोगों को जोड़ा जाएगा, उनके केसेस को सुना जाएगा और वहीं पे सॉल्यूशन देने की कोशिश की जाएगी। तो एक बहुत ही बड़ा कदम गवर्नमेंट के द्वारा, एक पहल। आज का सवाल देख लेते हैं। Inspiration for man mission is of which agency? Inspiration four बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, इससे रिलेटेड न्यूज़ कवर भी किया गया है, तो आपको बताना है कौन सी एजेंसी ने ये स्टार्ट किया है प्रोग्राम। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। Thank you to watch the video full. Thank you.